रुकिये रुकिये शगुन की महंदी सबसे पहले तो सासुमा लगाती है या अल्ला यह तो बहुत चल रहा है देखते हैं कब तक पहादरी का दिखावा करती हो जोया चुडेल को चुडेल की तरह ही देखना चाहिए रजिया को नीचे आने में इतना वर्क लगना चाहिए कि जब तक वो नीचे आए हमारे लोग आ जाए और फिर हम अपनी चाल चल सकें अब मैं दूले मिया का नाम लिखने चारी हूँ जिसे दूले मिया को धूरना होगा अब आंटी नाम ऐसे छुपाके लिखना कि भाईजान को दिखाई ना दे अब मुझी में उच्कार्ता अब मैं चाहती हूं कि जोया को घिर रुकियों अब करले गरने की जोया साजन में कि थाए कि तुम विट यहां इन दोती आ से इनकार करतों की मैं चाहती हूं कि मेरे शोहर का नाम अपिक कर हाथ पर Цन्दीर असा कि बहुत जादा देर हो चुकी है उफ में तो ही तक तयार भी ने हुई हूँ जी महमान भी आ गए है और सबसे बड़ी बात उस बुड़िया का कुछ भरूसा नहीं है क्या मता क्या गड़ पर करते है तो यह विग इतनी अड़ी आफ़त है ना सारा वक्त लग जाता है इसमे अला मेरी विग यह क्या हो कि मेरी विग को यह किसने रंग दिया इसे अला यह हो यह हो चुपोंगे नी में तचे बुरिया दुलन भी आ गई दुला भी आ गया दुलन के अम्मी अभी तक नी आई लगता है आज बजिया भी ना वईदा रह्मान बन कर नीचे उतनेंगी हा और सुनो मेहंदी बहुत खुबसूरत होनी चाहिए और सबसे खुबसूरत होना आजाए इस मेहंदी में मेरे असत का नाम सम्झी कि एक मिड़ ठेख लाए करें जैमी मत लिखते हैं ना मेरे हाथ पे निख रही हो अपने हाथ पे नहीं मैं तुम्हें बता नहीं सकती तरणीर, उचे कितना अच्छा लग रहे हैं.. कि तुम खुद अपने हाथों से मेरे हाथों पे असद का नाम लिख रही हैं.. बड़े भी बिलकुल सही कह रही है.. पहले खाना खा लेते हैं बाद मेरे सम्.. चलो चाल खाना कहते हैं बिल्कुल नहीं सकाई की रस्म पहले होगी अम्मी यह क्या अरकत है और अपने पालों को क्या लगाया है अम्मी क्यों पूरी दुनिया के सामने खुद को और हम सब का मजा बनाते रहेंगे जिने हसना है उन्हें हसने तो बड़ी बी शुरू करे यह महली तुम्हें बहुत भाड़ी परी की सवया तुना ना लाड़ी तुना लाड़ी करें तुना लाड़ी करबून है